नमस्काल दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे आज किस नई वीडियो में और आज किस वीडियो में हम आपको जनकारी बताने वाले हैं हमारे मद्ध्रिदिस में प्रोफिशनल एक्जामनेशन बोर्ड द्वारा PAT, PB, FT और DA, HET आदी की ओनलाइन प्रवेस प्रिक्रिया प्रारम्भ के लिए ओनलाइन आविदन की जो डेट है वो यहां पर प्रकासित की गई है तो समस्त छात्र जिनोंने कक्सा बार भी पास किया हुआ है और PAT आदी प्री एग्रिकल्चर टेस्ट इसके बाद पसुपालन डिपलोमा प्रवेस परिक्षा यानि DA, HET और इसके साथ साथ PV और FT यानि प्री बैटनरी एंड फिसरी टेस्ट के लिए ओनलाइन आविदन करना चाहते हैं कोर्स करना चाहते हैं तो इसके लिए ओनलाइन आविदन श्टार्ट होने वाले हैं जिसकी इंफरमिशन यहां पर हम बताने वाले सबसे पहले हम बात करते हैं प्री एग्रिकल्चर टेस्ट यानि PAT 2021 के ओनलाइन आविदन के बारे में तो इसकी जो ऑनलाइन आविदन भरने की जो टिथी है वो 12 अक्टूबर से 26 अक्टूबर 2021 के बीच में है और यहां पर जो इसकी एग्जाम की डेट है वो 5 से 7 दिसंबर 2021 रखी गई है इसकी जो परिक्षा सेंटर है वो भोपाल, इंदौल, गौार्लिया, जवलपूर, उज्जेन, सतना, सागर, रतलाम और मंदसौर हैं इसमें जो ऑनलाइन आविदन की जो फीस है वो सामान कैटिगरी के लिए 5 रुपे, SC, ST, OBC और विकलांग कैटिगरी के लिए 26 रुपे का पेमेंट करना होगा इसके बाद दूसरे नमबर पर बात करें DAHAT यानि पसुपालन डिप्लोमा प्रवेस परिक्षा के लिए तो जो छात्र डिप्लोमा पसुपालन डिप्लोमा प्रवेस परिक्षा में भाग लेना चाहते हैं या फोर्स करना चाहते हैं और यहां पर जो इसकी एक्जाम डेट है वो 26 नवंबर 2021 से रखी गई है, परिक्षा सेंटर की बात करें, यहीं परिक्षा साहिर की बात करें, तो बोपाल इंदर गवालियर जेवलपूर है, और ऑनलाइन आविदन करने की जो वेफशाइड है वो peb.mp.online.gov.in है, इसके बा आगे चले तो प्री बेटनरी एंड फिसरी टेस्ट पी भी और एफटी के लिए 2021 के लिए ऑनलाइन आविदन स्टार्ट होने वाले हैं, जिसकी भी डेट 6 अक्टूबर से 20 अक्टूबर 2021 तक है, और इसकी जो परिक्षा डेट है वो 27 से 28 नवंबर 2021 रखी गई है, और इसक 200 रोपे है, स्टी, स्टी, ओवी सी और पिछड़ वर्ग के लिए 200 रोपे का पेमेंट यहां पर रखा गया है, इसके बाद सभी छात्रों को बताना चाहेंगे, जो इंटरेंस एक्जाम देना चाहते हैं, उनके लिए यहां पर आधर कार्ड और क्रक्षा दस्बी की माक्ष इसके हिसाब से आपका नाम और डेट अब बर्थ समान होना अनिवार है, यानि अगर आपके अधर कार्ड में डेट डेट अब बर्थ और नाम अलग-अलग हैं, तो आप उसे सुधार करवा सकते हैं, इसलिए क्योंकि इसमें बात में कोई प्रॉब्लम ना हो, तो इसके ल अध्यम से हेल्प करने का पूरा प्यास करेंगे, जानकारी अच्छी लगए हो तो लाइक और शेड़र करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, धन्यवाद